उबले हुए अंडे के पानी को न समझे बेकार अंडे का सेवन अधिकतर लोग करते हैं कुछ अंडे को उबाल कर खाते हैं तो कई इसे ओमलेट की तरह खाना पसंद करते हैं अक्सर हम अंडे को उबाल कर बचे हुए पानी को फैंट देते हैं लेकिन शायद आप नहीं जानते कि यह पानी बहुत ही लाबदाइक होता है इसे पौधों के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है इस पानी में कई तत्वा ऐसे होते हैं जो पौधों के लिए बहुत फाइदेमंद होते हैं आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इस पानी को यूज़ कर सकते हैं ये है उबले हुए अंडे के पानी के फाइदे घर के वातावरन को शुद्ध करने के लिए लोग पौधी लगाते हैं घर के अंदर रखे पौधों को पूरी तरह सूरज की रोशनी नहीं मिलती जिससे उनकी ग्रोथ ठीक तरह से हो नहीं पाती अगर इस पानी को पौधों में डाल दे तो उनकी ग्रोथ तेजी से होती है अंडे के पानी में मौझूद तत्व पौधों को जरों से मजबूत करते हैं अंडे को उबालते समय उनमें से मिनरल्स पानी में घुजाते हैं जो की अच्छी खाद की तरह काम करते हैं पौधों में हमेशा फ्रेंश और थंडा अंडे का पानी डालना चाहिए बासी पानी डालने से उनकी ग्रोथ नहीं होती लोग पौधों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए कई केमिकल का इस्तिमाल करते हैं जिससे पौधों को नुकसान पहुचता है अंडे का पानी पौधों के लिए दवा का काम करता है अंडे पानी के अलावा इसके चिलके भी बहुत फायदेमंद है चिलकों को पीसकर पौधों में खाद की तरह डाल सकते हैं इससे पौधों की जड़े मजबूत होगी और ग्रोथ पड़ेगी अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें